अगर आपके घर में किसी भी व्यक्ति का उम्र 60 बरस या 60 बरस से अधिक हो गया है तो उनका वृद्धा पेंशन के लिए ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। ऑनलाइन आवेदन करने के बाद एक से दो महीना में आपका वृद्धा पेंशन चालू हो जाएगा। आपको कहीं भी जाने की ज़रूरत नहीं है और ना ही कहीं पर पेपर जमा करने की ज़रूरत है। दोस्तों, ऑनलाइन आवेदन करना बहुत ही आसान है, लेकिन कभी-कभी छोटे-छोटे गलती के कारण एप्लीकेशन रिजेक्ट हो जाता है, जिससे कि लोग बाद में जो है परेशानी में पड़ जाते हैं। तो आइए आज के इस वीडियो में हम बारीकी से स्टेप बाय स्टेप करके वृद्धा पेंशन के लिए ऑनलाइन आवेदन कैसे करना है हम लोग जानते हैं। वृद्धा पेंशन आवेदन के लिए आपको जो है इस website पर आना है, इसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, या फिर आप टाइप कर सकते हैं S S P M I S, या फिर आप बिहार वृद्धा पेंशन लिख के भी सर्च करके इस website पर आ सकते हैं। यहाँ आने के बाद जो है सबसे पहले आपको देखिए यहाँ पर एक लिंक मिलता है, आपको इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक कीजिएगा तो कुछ इस तरह का इंटरफेस आप लोग के सामने आएगा। ये, ये डिटेल को जो है आपको भरना है। सबसे पहले तो यहाँ पर अपना जिला को सेलेक्ट करेंगे कि आप कौन सा जिला से आते हैं। उसके बाद जो है दूसरा नंबर में कॉलम में आता है ब्लॉक, तो आपको यहाँ से अपना ब्लॉक बताना है, प्रखंड बताना है कि आपका कौन सा प्रखंड है। उसके बाद यहाँ पर देखिएगा योजना के नेम में ऑलरेडी यहाँ पर सेलेक्ट मिलेगा प्रधानमंत्री वृद्धा पेंशन योजना, आपको ये वाला ही रहने देना है। उसके बाद आपको यहाँ से ईपिक नंबर डालना है, यानी कि वोटर कार्ड नंबर। Vridha pension apply करने के लिए आपको जो है वोटर कार्ड भी होना ज़रूरी है। आपके पास जो भी ईपिक नंबर है यहाँ पर डालेंगे वोटर नंबर। उसके बाद जो है वोटर कार्ड पर आपका क्या नाम है यहाँ पर नीचे पर लिखेंगे। उसके बाद जो है अपना आधार नंबर यहाँ पर टाइप करेंगे। आधार कार्ड पर क्या नाम है नीचे इस तरह से टाइप करेंगे। और यहाँ से आधार कार्ड पर आपका डेट ऑफ बर्थ क्या है वो यहाँ से टाइप करेंगे। तो दोस्तों एक बात का ध्यान रखिएगा कि आपका जो वोटर कार्ड में डेट ऑफ बर्थ है और जो आपका आधार कार्ड में डेट ऑफ बर्थ है वो दोनों लगभग सेम होना चाहिए। खास करके ईयर जो है वो सेम होना चाहिए। अगर महीना और तारीख में कुछ गड़बड़ है तो चलेगा, लेकिन आपका ईयर जो है वो दोनों सेम होना चाहिए। ये सब भर लेने के बाद यहाँ से आपको वैलिडेट आधार पर क्लिक करना है। तो दोस्तों कभी-कभी होता कि है आप जितना बार क्लिक कर रहे हैं इस तरह से लोडिंग होता है और वापस फिर बैक हो जाता है। तो जो है आपके साथ भी इस तरह का प्रॉब्लम आ सकता है, तो आप जो है थोड़ा देर बाद इसको ट्राई करेंगे। तो देखिए हम थोड़ा देर बाद फिर से हम भर लिए हैं और यहाँ से हम वैलिडेट आधार पर क्लिक करेंगे। तो देखिए दोस्तों इस बार हम क्लिक किए हैं, थोड़ा सा लोडिंग ले रहा और इस तरह से देखिए वेरीफाई हो गया है। वेरीफाई हो जाने के बाद जो आगे जो है आप प्रोसीड पर क्लिक करेंगे। जैसे ही प्रोसीड पर क्लिक करेंगे तो कुछ इस तरह का आपको यहाँ पर खुलेगा। आपको यहाँ से जो है उनका पहले पिता या पति का नाम लिखना है। अगर कोई लेडीज़ का आप बना रहे हैं तो यहाँ से उनका पति का नाम लिखेंगे और कोई जेंट्स का बना रहे हैं तो उनका जो है यहाँ पिताजी का नाम लिखेंगे।
उसके बाद यहाँ पर जो है अपना माता जी का नाम लिखेंगे, उनका जो भी मदर्स नेम है इस कॉलम में लिखेंगे। यहाँ से जो है आप अपना जेंडर बताएंगे। उसके बाद जो है आपको यहाँ से अपना कैटेगरी बताना है कि आप कौन सा कैटेगरी में आते हैं। उसके बाद आपको यहाँ से ऑप्शन मिलेगा एप्लीकेंट का एड्रेस, यानी कि उनका पता यहाँ पर बताना है। तो उनका सबसे पहले यहाँ पर क्षेत्र को सेलेक्ट करेंगे कि वो शहर से आते हैं या देहात, यानी कि देहात अगर से आते हैं तो इस तरह से रूरल को सेलेक्ट करेंगे, अगर शहर में आते हैं तो इस तरह से अर्बन सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद जो है यहाँ पर उनका जो है पंचायत का नाम बताएंगे और यहाँ से जो है उनका विलेज बताना है। अगर कोई गांव से आते हैं तो यहाँ से गांव सेलेक्ट करेंगे। बाकी जो शहर से आते हैं उनके लिए यहाँ पर ऑप्शन नहीं खुलेगा, तो आपको ये वाला ऑप्शन छोड़ देना है। उसके बाद यहाँ से वार्ड नंबर बताना है, अगर कोई शहर से आ रहा है तो कितना नंबर वार्ड है वो लिखेंगे। यहाँ से ईमेल आईडी एक लिखेंगे और यहाँ से एक पिन कोड लिख देना है। आगे जो है यहाँ पर आधार नंबर और इस तरह से ईपिक नंबर यानी कि वोटर आईडी कार्ड नंबर जो है पहले से ही फिल रहेगा और ये दोनों में जो है क्या नाम है वो सब जो है पहले से फिल रहेगा, तो आपको ये सब जो है नहीं भरना है, नहीं छेड़छाड़ करना है। उसके बाद जो है यहाँ पर आपको जो है अपना बैंक सेलेक्ट करना है, जो भी आपका बैंक है यहाँ से सेलेक्ट करेंगे। यहाँ से उनका जो है ब्रांच बताएंगे कि आपका कौन सा ब्रांच में खाता है और यहाँ से आईएफएससी कोड जो है अपने आप ले लिया जाएगा। उसके बाद यहाँ से अकाउंट लेंथ आपको यहाँ पर ऑटोमेटिक अपने आप आ जाएगा कि आपका जो अकाउंट नंबर है वो कितना डिजिट का है। इस तरह से जब आप अकाउंट नंबर को सेलेक्ट कीजिएगा और इस तरह से शाखा सेलेक्ट कीजिएगा, आईएफएससी कोड जो है अपने आप ले लिया जाएगा और यहाँ से आपका बैंक का अकाउंट का कितना उसका लेंथ है यानी लंबाई है, कोड डिजिट का वो अकाउंट नंबर है यहाँ पर ले लिया जाएगा। उसके बाद जो है अपना यहाँ पर अकाउंट नंबर बारीकी से भर लेंगे और यहाँ से अकाउंट नंबर पर आपका क्या नाम है ये नाम यहाँ पर लिख लेंगे। उसके बाद लास्ट में जो है आपको इस तरह से कुछ डॉक्यूमेंट अपलोड करना है, जिसमें कि सबसे पहले आपको यहाँ से आधार कार्ड अपलोड करना है। 200 के बी से कम होना चाहिए आधार कार्ड और उस तरह से ये पीडीएफ फाइल में अपलोड करना है। यहाँ से आधार कार्ड अपलोड कर लेंगे। उसके बाद यहाँ से बैंक पासबुक, इसको भी आप जो है पीडीएफ फाइल में स्कैन करके 200 के बी से नीचे रखेंगे और उसके बाद यहाँ से एक उनका एक फ़ोटो अपलोड कर देंगे पासपोर्ट साइज, जो कि 50 से 30 के बी के बीच में होना चाहिए। और यहाँ से उनका एक वोटर आईडी कार्ड अपलोड करेंगे। वोटर आईडी कार्ड भी 200 के बी से नीचे होना चाहिए पीडीएफ फाइल में। और यहाँ से एक और ऑप्शन मिलता है आधार कंसेंट डॉक्यूमेंट। तो बहुत लोगों को जो है ये इसमें जो है परेशानी होता होगा कि ये डॉक्यूमेंट कौन सा है, तो चलिए हम इसके बारे में भी थोड़ा सा बता देते हैं। तो दोस्तों आधार कंसेंट फॉर्म जो है आपको जब रजिस्ट्रेशन करते हैं उसी समय जो है आपको यहाँ पर ऊपर में मिल जाएगा। आपको जो है यहाँ पर इस तरह से क्लिक कीजिएगा तो आपको जो है इस तरह से तीन पीडीएफ का एक फॉर्म आपको मिलेगा। ये फॉर्म को आपको डाउनलोड कर लेना है और उसको प्रिंट कर लेना है। प्रिंट करने के बाद जो है यहाँ पर जो है बारीकी से सब अपना डिटेल को भरेंगे। जो जो डिटेल इसमें दे रहा है वो सबको जो है आपको यहाँ पर भरना है। नाम, पिता का नाम, इस तरह से जेंडर, एड्रेस पूरा भरना है। उनका जो है मोबाइल नंबर, खाता नंबर, आईएफएससी कोड, ब्रांच का नाम, ये सब भरना है। उसके बाद जो है दूसरा पेज मिलता है, इसमें भी जो है आपका कौन सा ब्रांच है, ब्रांच का नाम, तिथि, शाखा का नाम, जिस दिन भर रहे हैं उस दिन का तिथि दीजिएगा। यहाँ पर खाता नंबर, शाखा का फिर नाम, जो जो डिटेल यहाँ मांग रहा है उसको जो है आप कलम से भरेंगे। और उसके बाद ये सब पूरा भर लेने के बाद जो है आपको ये पेपर को लेके जाना है बैंक। बैंक लेके जाएंगे, वहाँ से जो है आपको इस तरह से वहाँ पर बैंक मैनेजर जो है यहाँ पर सिग्नेचर करेगा। बैंक मैनेजर जो है यहाँ पर जो है अपना सिग्नेचर, अपना मोहर लगाएगा और ये सब जो है बैंक वाला अपना खुद भरेगा। लास्ट में भी एक और ऑप्शन मिलता है जिसमें कि अपना नाम भरेंगे और यहाँ पर जो है अपना सिग्नेचर, अगर कोई अंगूठा लगाते हैं तो अंगूठा का निशान लगाएंगे। और नीचे जो है एक पहचानकर्ता का जो है यहाँ पर सिग्नेचर लिखेंगे। अगर कोई गांव का बॉर्डर है तो बॉर्डर से करवा सकते हैं इसे पहचानकर्ता पर सिग्नेचर, कोई मुखिया है तो मुखिया से भी करवा सकते हैं। दोस्तों ये तीनों फॉर्म को जो है आपको वृद्धा पेंशन अप्लाई करने से पहले ही भर के रेडी कर लेना है। जैसे कि यहाँ पर देख सकते हैं, पहले हमने किसी को अप्लाई किए थे तो इस तरह से देखिए ये फॉर्म पूरा भरा हुआ है। इसमें इस तरह से देखिए यहाँ पर सिग्नेचर भी किया हुआ है बैंक का, और इस तरह से देखिए पहचानकर्ता का भी एक तरह से सिग्नेचर किया हुआ है। दोस्तों ये पीडीएफ भी 200 केबी में ही खोजा जाता है, तो इसलिए ये पीडीएफ जो है ज़्यादा धुंधला दिख रहा है। तीन पेज का पीडीएफ को 200 केबी में करने के लिए थोड़ा सा ज़्यादा कंप्रेस करना पड़ेगा। तो उस तरह से वो आधार कंसेंट फॉर्म तीनों पेज का जो है स्कैन करके 200 केबी से नीचे करके यहाँ से इस कॉलम में अपलोड कर देंगे। सब डॉक्यूमेंट अपलोड हो जाने के बाद जो है यहाँ पर जो है आपको इस तरह से टिक कर देना है और यहाँ से जो है सबमिट एप्लीकेशन डिटेल पर क्लिक करना है। तो दोस्तों कभी-कभी जो है आपको भी इस तरह का एरर आ सकता है। अगर इस तरह का एरर आ रहा है तो आपको जो है फिर से दोबारा आपको भरना है, क्योंकि आप भरते समय जो है बहुत ज़्यादा लेट कर देते होंगे, इसलिए इस तरह का एरर आता है। तो हम यहाँ से फिर से सबमिट पर क्लिक करते हैं, एक बार सब चेक कर लेते हैं और यहाँ से फाइनल सबमिट पर क्लिक करने के बाद यहाँ से ओके करेंगे। तो इस तरह से आपका पेज प्रीव्यू खुलेगा। आपको जो है इसको पूरी तरह से जो है इसको चेक कर लेना है, वेरीफाई कर लेना है। और जो पीडीएफ आप अपलोड किए हैं उसके बगल में जो है व्यू का ऑप्शन मिलेगा आपको, उस पर व्यू पर क्लिक कर करके अपना पीडीएफ को भी देख सकते हैं। इस तरह से व्यू पर क्लिक कीजिएगा तो आप जो भी डॉक्यूमेंट अपलोड किए हैं वो यहाँ पर दिखाई देगा। आप जो है सब डॉक्यूमेंट को चेक कर लेंगे। अगर इस इस तरह से चेक कर लेंगे, अगर कुछ गलती रहता है तो यहाँ से एडिट एप्लीकेशन का ऑप्शन है, इस पर एडिट पर क्लिक करके एडिट कर सकते हैं, अन्यथा यहाँ से फाइनल सबमिट करके यहाँ से ओके पर क्लिक करेंगे, आपका जो है इस तरह से सबमिट सक्सेसफुल हो जाएगा। उसके बाद जो है आपको यहाँ से एक रिसिप्ट डाउनलोड कर लेना है, प्रिंट रिसिप्ट पर क्लिक करेंगे तो इस तरह से ये डाउनलोड हो जाएगा। इस तरह के रिसिप्ट को जो है अपने पास जो है सुरक्षित रख लेंगे। आपका जो है आवेदन सक्सेसफुल हो गया है। जो वृद्धा पेंशन अप्लाई किए हैं उसका जो है आप स्टेटस चेक करना चाहते हैं तो जो है आपको जो है इसी ऑप्शन पर आना है जहाँ से आप रजिस्ट्रेशन पर क्लिक करते थे, जहाँ से आप रजिस्ट्रेशन करते थे वहीं पर आपको आना है और यहाँ पर ऑप्शन मिल जाएगा आपको सर्चिंग एप्लीकेशन स्टेटस, आपको यहाँ से इस पर क्लिक करना है। यहाँ पर जो है आपको बहुत सारा ऑप्शन मिलता है, इस पर जब क्लिक कीजिएगा तो आपको जो है सर्च करने का जो है अलग अलग ऑप्शन मिलता है। आप यहाँ से अकाउंट नंबर से सर्च कर सकते हैं, आधार नंबर से भी सर्च कर सकते हैं और बेनिफिशियरी आईडी से भी सर्च कर सकते हैं। तो चलिए आधार नंबर से सर्च पर क्लिक करते हैं और यहाँ से आधार नंबर डालते हैं। इस तरह से आधार नंबर और यहाँ से कैप्चा भी डाल दिए हैं और यहाँ से एप्लीकेशन स्टेटस पर क्लिक करते हैं। तो इस तरह से नीचे जो है उनका जो है पूरा डिटेल दिखा दिया जाएगा। उसके बाद यहाँ से पेंडिंग जो है किसके पास है ये यहाँ पर दिखा दिया जाएगा। जैसे कि देख सकते हैं यहाँ पर pending at A D double S, A D S S के पास पेंडिंग है और वीडियो जो है यहाँ से वेरीफाई कर चुका है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आप लोग के वीडियो जरूर पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।